गांदी जी और मेरी तुल्ना की ये बिल्कुल गलत है गांदी जी की जगे कहीं है और मेरी जगे कहीं और है और तुल्ना करनी नहीं चाहिए क्यूंकि वो महान व्यक्ति थे उन्होंने अपनी पूरी जिन्दगी देश की अजादी के लिए दी दस बारा साल जेल काटी तो उनकी जगे कोई और भर नहीं सकता है और उनके साथ मेरा नाम भी नहीं लेना चाहिए पहली बात अब दूसरी बात में मेरे कॉंग्रेस पार्टी के जो मित्र हैं उनके उनसे तोड़ी कड़ी बात कहना चाहता हूँ देखिए जो राजीव गांदी जी ने किया इंद्रा गांदी जी ने किया वो शहीद हुए उन्होंने जो करना था किया और अच्छा किया मगर कॉंग्रेस पार्टी को हर मीटिंग में ये दोहराना नहीं चाहिए देखिए महात्मा गांधी जी ने उजो किया वो कर दिया जो इंद्रा गांधी जी ने जवाला नहिनु जी ने राजीव गांधी जी ने सरदार पटेल जी ने जो किया कर दिया वो अच्छा है मगर हमें ये बोलना चाहिए कि हम जंता के लिए क्या करने जा रहे हैं ये ज़्यादा ज़रूरी है तो मेरे दिल में बात आई कभी-कभी में जो आता है टेह देता हूँ तो मैं आपसे माफी मांगता हूँ दो-तीन चीज़े मैं आपसे कहना चाहता हूँ देखिए ये यात्रा हमने शुरू की इसका लक्ष भारत को जोडने का था कम्या कुमारी से कश्मीर ये यात्रा चलेगी और ये दो-तीन मुद्दो को उठाने के लिए हम चल रहे हैं एक आका मैं आपको देना चाहता हूँ एक आका मैं आपको देना चाहता हूँ जिससे आप आपको सब बात समझ आ जाईए देखिए हिंदुस्तान के सो सबसे अमीर लोगों के पास उतना ही धन है जितना हिंदुस्तान के पच्पन करोर लोगों के हाथ में है सो लोगों के पास इतना धन है जितना हिंदुस्तान के पच्पन करोर लोगों के हाथ में हिंदुस्तान का आधा धन आधा धन सिरफ सो लोगों के पास है और इन सो लोगों के लिए हिंदुस्तान चलाया जाता है और अगर आप उस सभी कहराई में जाना चाहते हैं तो आप उन सो लोगों को भी छोड़ दीजिए उन में से चार पांच ऐसे लोग हैं जिनको आज आप हिंदुस्तान के महराजा कह सकते हो राजा कह सकते हो पूरी के पूरी सरकार पूरा मीडिया सारे ब्यूरोक्राइट्स इनके इशारे से काम करते हैं नरेंद्र मोदी जी भी इनी के इशारे से काम करते हैं जो ये कहते हैं वो नरेंद्र मोधी हिंदुस्तान के प्रधान मंत्री करते हैं इन्होंने कहा कि जो छोटे वियापारी हैं जो मिडल साइज वियापारी हैं उनको खतम करना है इन्होंने नरेंद्र मोधी जी को इशारा दिया और नरेंद्र मोधी जी ने एक के बाद एक निन ने लेने शुरू कर दिया नोट बंदी बाई और बेंडों ये पॉलिसी नहीं है ये हत्यार है ये हिंदुस्तान के छोटे वियापारियों को मिडल साइज बिजनस चलाने वालों को ये दुकानदारों को खतम करने का हत्यार है दूसरा हत्यार गलत जी एस्टी आज मुझे सबक पर बताया गया कि अगर कोई वियापारी गुड बेसन अगर 25 किलों से जादा 25 किलों से कम बेचता है तो उस पर जी एस्टी लावू हो जाती है मत अगर 25 किलों से जादा बेचता है तो उस पर जी एस्टी नहीं लगती तो जहां भी ये चोटे वियापारियों को मार सकते हैं खतम कर सकते हैं ये पूरा पूरा दम लगा के कर देते हैं लक्ष है कि जो हिंदुस्तान के चोटे वियापारी है जो देश को रोजगार देते हैं इनको करतम कर दिया जाए और हिंदुस्तान के सबसे बड़े तीन चार पूच्छ पतियों को देश का पूरा पूरा धन दे दिया जाए तो यात्रा का पहला लक्ष इसका जो नतीजा आ रहा है जो पांच साथ तुन जो पतियों को पूरा पूरा देश का दन दिया जा रहा है इसका नतीजा है कि देश युवाओं को रोजगार नहीं दे पा रहा है मेर से कन्या कुमारी से यहां तक हजारों युवा मिले हैं हजारों युवा मिले हैं और सारे के सारे मुझे कहते हैं हमें BJP के नरेंद्र मोदी जी के हिंदुस्तान में हमें रोजगार नहीं मिल सकता है हमने एंजिनियरिंग के पढ़ाई की आज हम वोला चलाते हैं उबर चलाते हैं या फिर मजदूरी करते हैं तो ये आलत हिंदुस्तान की है जो गरीब लोग है वो बेरोजगार हैं उनको रास्ता नहीं दिख रा उनके सपने पूरे नहीं होते और पांच-छे अरब पती हैं उनको सब कुछ मिल जाता है एरपोर्ट मिल जाते हैं पोर्ट मिल जाते हैं सडक भी वोई बनाते हैं खेती भी वो करना चाते हैं इंफ्रस्रक्ट्टर भी वो बनाते हैं टेलेफोन का सिस्टम भी वो चलाते हैं सारा का सारा उनके हाथ में और इससे देश को बहुत गहरी चोट पड़ रही है तो पहला मुद्धा भारत चोड़ो यात्रा का बेरोजगारी के खिलाफ कड़े होने का है दूसरा मुद्धा और हर किसान मुझे यह कहता है महंगाई बढ़ती जा रही है यहां हमारी माताएं बहने आई हैं सबसे बड़ी चोट इनको पड़ती है आप मुझे बताईए यूपीय के समय गयास सिलिंडर का क्या दाम था क्या दाम था चार सो रुपे आज क्या दाम है ग्यारा सो पेट्रोल का क्या दाम था आज क्या दाम है डीजल का क्या दाम था आज क्या दाम है तो पूरा हिंदुस्तान जानता है मगर आपको एक और सवाल पूछना चाहिए ये जो पैसा आपके जेब में से निकल रहा है सिलिंडर का पैसा, पेट्रोल का पैसा, डीजल का पैसा ये कहां जा रहा है ये किसकी जेब में जा रहा है ये किसके हातों में जा रहा है ये वोही पांच पुझोपतियों के हात में जा रहा है सारा का सारा दाना आपके जेब में से निकाला जाता है किसानों के परिवारों के जेब में से निकाला जाता है और इनी पांच लोगों को दिया जाता है ये दूसरा मुद्धा है, इंटर्नाशनल मार्केट में तेल के दाम गिरे हैं, मगर हिंदुस्तान में तेल के दाम, टेट्रोल के दाम कभी नहीं गिर सकते, इस देश में टेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ते जाएंगे, इंटर्नाशनल मार्केट में जहां से हम खरीते हैं वहाँ पे दाम घटते जा रहे हैं और हिंदुस्तान में बादाम बढ़ते जा रहे हैं फाइदा किसको उन्ही दो तीन उद्योग पतियों को अरब पतियों को तो दूसरा मुद्धा महिंगाई का मुद्धा है और इससे सब गरीब लोगों वो चोट पहुँचती है किसानों को मजदूरों को छोटे भी अपारियों को स्मॉल मीडियम बिजनिस चलाते हैं उनको सब को चोट पहुँचती है और तीसरा मुद्धा जो नफरत का मुद्धा है RSS और BJP उनकी योजनाए डर फलाने की योजना है नोट बंदी का लक्ष हिंदुस्तान की जनता के दिल में डर फलाने का था गलत GST छोटे भी अपारियों को डराने की योजना है जो आज बेरोजगारी है उससे डर बढ़ता जा रहा है और इस डर का फाइदा सिरफ BJP और RSS को होता है क्योंकि वो इस डर को नफरत में बदलते हैं उनका काम ही डर को नफरत में बदलने का है उनके पूरे पूरे संगतन यही काम करते है देश को बातने का काम करते है नफरत फैलाने का काम करते है और दर फिलाने का काम करते हैं और इसलिए भारत जोड़ो यात्रा का तीसरा लक्ष और सबसे जरूरी लक्ष देश में जो दर फिलाए जा रहा है नफरत फिलाए जा रही है उसके खिलाफ खड़ा होना बाई और बेनों मैं आपसे पुछता हूँ आपके परिवार में अगर लड़ाई हो भाई भाई से लड़े बेता पिता से लड़े माता बेटी से लड़े तो क्या उस परिवार को फाइदा मिलता है फाइदा होता है परिवार को कभी ऐसा कोई परिवार है जो बाटा के आज इसमें लड़ाई हुई जिसमें नफरत है और वो आगे बढ़ गया हो कोई है ऐसा परिवार एक परिवार नहीं मिलेगा आपको तो अगर परिवार को नफरत और हिंसा से फाइदा नहीं होता तो देश को कैसे होगा तो भाई और बहनों देश कमजोर हो रहा है और इस कमजोरी का फाइदा देश के दुश्मन उठाएंगे इस कमजोरी का फाइदा जो देश का भला नहीं चाहते हैं वो उठा रहे हैं इसलिए हमने देश को जोरने की यात्रा कन्या कुमारी से स्रीनगर तक की यात्रा स्रीनगर में तिरंगा फैराने की यात्रा हमने शुरू की है और यह यात्रा स्रीनगर तक जाएदी मैं एक और बात कहना चाहता हूँ देखिए राजिस्तान में महराष्ट्रा में मैं चला और जब मैं आप से मिलता हूँ आप दो नारे इस्तिमाल करते हो सरकों पे एक आप कहते हो राम राम साहे जो मैंने अभी पहले बोला राम राम साहे सई और दूसरा आप कहते हो जे सिया राम सई अब मैं आरे सेस बीजे पी वालें ते पूछना चाहता हूँ आप जे श्रे आम बोलते हो मगर आप जे सिया राम क्यों नहीं बोलते हो आपने सीता मा को इस नारे से क्यों निकाला आपने सीता मा का क्यों परिजय कुंग करते हो है अब हिंदुस्तान की नाधीय का अपमान क्यों करते हो है और मैं उनसे कहता हूं कि इन्हों ने देखिए कि आचालाकी की इनके संगतन में आपको एक महिला नी मिलेगी आपको ये महिलाओं को दबाते हैं, महिलाओं को दबाते हैं ये लोग, अपने संगतन में एक महिला को नी आने देतें इनके जो प्रचारत होते हैं, एक महिला नी मिलेगी आपको और फिर जो हमारा, हमारी जो संस्कृत ही है जे सिया राम, उसको भी ये बदलने की कोशिश कर रहे है और सीता मा का आप मान करते है तो जब भी ये आप से आपके पास आते हैं, इनसे आप कहो RSS के लोगों से कहो कि ये बंद करें और सीता मा का आप माद ना करें और जेसिया राम बोला करें, और हे राम बोला करें, और जो राम भगवान ने कहा था, बाइं और बेनों, राम ने अन्याय कभी किया? कभी किया अपनी जिन्दगी में बगवान राम ने अन्याए क्या बगवान राम ने हिंदुस्तान में हिंसा फैल आई थी क्या नफरत फैल आई थी क्या ना बगवान राम ने सब का आदर किया था गलट जी एस्टी तो लागों नहीं की थी ना नोटबंदी तो नहीं की थी न, क्योंकि भगवान राम गरीबों के थे, पांच पुंझापत्यों के नहीं थे, वो किसान के थे, मजदूर के थे, छोटे धियापारीं के थे, और वो सुनते थे, अगर कोई गरीब व्यक्ति उनके पास जाता था, वो सुनते थे जो गरीब व्यक्तियों के दिल में था वो सुनते थे, गले लगते थे तो जो भगवान नाम ने किया वो ये लोग करते नहीं है जो ये करते हैं उनके खिलाफ करते है और फिर नारा लगाते हैं जे श्रिया राम, जे श्रिया राम तो इनसे ये भी कहो कि जो भगवान राम ने किया था जो इज़त भगवान राम ने हर व्यक्ति को दी थी जो भाई चारा जो मुहपत भगवान राम ने इस देश में फलाई थी वो उनको करना चाहिए नफरद नहीं फलानी चाहिए डर्ड नहीं पहलाना चाहिए और सही नारा का प्रयोग करना चाहिए आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जेहिन एक शोड़ी से ब्रेक के लिए रुखते हैं कहिमत जाये जलाटे है